हेलो दोस्तों, मैं मोहम्मद सरफराज, मेरे YouTube channel e learning with Durgesh में आपका स्वागत है। आज हम भारत के भौतिक प्रदेश में पढ़ेंगे कुछ प्रमुख महत्वपूर्ण तथ्य। सबसे पहले हम देखते हैं, प्रश्न है, हिमालय में हिमरेखा की ऊंचाई मापी जाती है। तो हिमालय में जो हिमरेखा की ऊंचाई होती है वह तिरालीस सौ मीटर से छः हज़ार मीटर होती है। शिवालिक शैल समूह के दक्षिण में, शिवालिक शैल समूह के दक्षिण में भावन क्षेत्र उदाहरण है। तो यह गिरिपद स्थिति का, अर्थात यह पर्वतीय क्षेत्र का सबसे निचला भाग होता है। आगे हम देखते हैं, चौराबाड़ी ग्लेशियर स्थित है। तो चौराबाड़ी ग्लेशियर केदारनाथ मंदिर के उत्तर में स्थित है। आगे देखते हैं, हिमालय पर्वत का, हिमालय का पर्वत पदीय प्रदेश है। तो जो शिवालिक श्रेणी है वह हिमालय का पदीय प्रदेश है। आगे देखते हैं, शिवालिक श्रेणी का निर्माण हुआ है। तो शिवालिक श्रेणी का निर्माण सीनोजोइक युग में हुआ था। अगला प्रश्न है, नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के मध्य स्थित है। तो नर्मदा और ताप्ती नदियों के मध्य सतपुड़ा पर्वत स्थित है। उत्तराखंड का वह भाग जिसमें पाताल तोड़ कुएं पाए जाते हैं, तो वह क्षेत्र है तराई क्षेत्र। तराई में, उत्तराखंड के तराई क्षेत्र में पाताल तोड़ कुएं पाए जाते हैं। आगे देखते हैं, छोटा नागपुर पठार का सर्वाधिक, छोटा नागपुर पठार का सर्वाधिक घना बसा जिला धनबाद है। जो छोटा नागपुर का पठार है उसका सर्वाधिक जिला, सर्वाधिक घना बसा जिला धनबाद है। यह किस लिए ऐसा है? तो यह खनन उद्योग के विकास तथा औद्योगिकीकरण। प्रश्न का तात्पर्य यह है कि, कि धनबाद जो जिला है छोटा नागपुर पठार के क्षेत्र में, वह इतना घना क्यों है? वह इतना घना इसलिए है कि क्योंकि यह खनन उद्योग एवं विकास के औद्योगिकरण के कारण यहाँ पे सघनता काफ़ी अधिक है। आगे हम देखते हैं, तो अगला प्रश्न है कि छोटा नागपुर पठार एक उदाहरण है। तो छोटा नागपुर पठार एक अग्र गंभीर पठार का उदाहरण है जहाँ पे बहुत सारे खनिज पाए जाते हैं। अरावली एवं विंध्यन श्रृंखलाओं के मध्य स्थित है। अरावली एवं विंध्यन श्रृंखलाओं के मध्य मालवा का पठार स्थित है। ये समझने के लिए आपको एटलस की आवश्यकता जरूरी है। दंडकारण्य क्षेत्र अवस्थित है। तो दंडकारण्य एक पठार है। यहाँ ये जो पठार है ये छत्तीसगढ़ और उड़ीसा राज्य में स्थित है। ये दो राज्यों में स्थित है, उड़ीसा और छत्तीसगढ़। पीर पंजाल श्रेणी पाई जाती है। तो पीर पंजाल श्रेणी जम्मू कश्मीर पाई जाती है, जो हिमालय का भाग है। आगे हम देखते हैं, भारत की सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला है। तो भारत की सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला अरावली है। आगे देखते हैं, भारत की सबसे नवीन पर्वत श्रेणी है। तो भारत की सबसे नवीन पर्वत श्रेणी शिवालिक श्रेणी है।
अगला प्रश्न है, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी क्या है? तो दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी अनाइडी मुड़ी है, जिसकी ऊंचाई छब्बीस सौ पंचानवे मीटर है। चलिए आगे हम देखते हैं, यहाँ पे कुछ वो दिए गए हैं, मध्यवर्ती उच्च भूमि। तो ये मध्यवर्ती मध्यवर्ती उच्च भूमि का भाग है। इसमें हम देखेंगे मध्यवर्ती उच्च भूमि ये है। अगला है दक्कन का पठार। तो मध्यवर्ती उच्च भूमि में अरावली पर्वत श्रेणी, पूर्वी राजस्थान की उच्च भूमि, मालवा का पठार, बुंदेलखंड का पठार, विंध्याचल एवं बघेलखंड का पठार, छोटा नागपुर का पठार और मेघालय का पठार। यहाँ पे एक बघेलखंड का नाम दिया गया है, एक यहाँ बुंदेलखंड दिया गया है। तो जो क्षेत्र मध्य प्रदेश में है उसे बुंदेलखंड के नाम से जानते हैं और इस पठार का जो क्षेत्र उत्तर प्रदेश में है उसे हम बघेलखंड पठार के नाम से जानते हैं। आगे देखते हैं हम दक्कन पठार में, तो यहाँ पे है सतपुड़ा पर्वत, महाराष्ट्र का पठार, महानदी बेसिन जिसमें आपको गोदावरी काफ़ी नदियों के बेसिन मिल जाएंगे, उड़ीसा उच्च भूमि, दंडकारण्य का पठार, तेलंगाना आंध्र प्रदेश का पठार, तमिलनाडु का पठार, पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट। तो यह दक्कन पठार के अंतर्गत जो भी पर्वत श्रेणियाँ पठार हैं उनके बारे में यहाँ पे बताया गया है। चलिए आगे हम देखते हैं। तो अगला प्रश्न है कि एक मिनट, अगला प्रश्न है पूर्वी घाट एवं पश्चिमी घाट का मिलन स्थित है। तो पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट का मिलन स्थिति जो है वह नीलगिरी पर्वत है। यहाँ पे एक घाट का निर्माण हो जाता है जहाँ पर पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट के पर्वत आपस में मिल जाते हैं। अगला प्रश्न है अरावली, सतपुड़ा, अजंता, सह्याद्री में से वह पर्वत श्रेणी जो केवल एक राज्य में फैली है। तो अजंता एक ऐसा पर्वत श्रेणी है जो केवल महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में स्थित है। आगे हम देखते हैं कार्डम पहाड़ी स्थित है, तो यह केरल तमिलनाडु के सीमाओं पर स्थित है। इस पहाड़ी पे इलायची की खेती होती है। आगे देखते हैं महाराष्ट्र एवं कर्नाटक में पश्चिमी घाट को कहते हैं, तो महाराष्ट्र एवं कर्नाटक में पश्चिमी घाट को सह्याद्री के नाम से जाना जाता है। तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश का के तट का नाम है, तो इसे कोरोमंडल तट के नाम से जाना जा, जाना जाता है। हम इसके पहले वीडियो में जब हम भारत का परिचय पढ़ रहे थे तो हम वहाँ पे तटों के बारे में अध्ययन किए थे कि कहाँ से कहाँ तक के भाग को किस तट के नाम से जाना जाता है। अगला है केप कमोरियन के नाम से भी जाना जाता है, तो केप कन्याकुमारी को केप कमोरियन के नाम से भी जाना जाता है। अगला है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का सर्वोच्च शिखर कल्याण शिखर या जिसे सैडल पिक के नाम से भी जाना जाता है, यह उत्तरी अंडमान में स्थित है, जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में द्वीपों की कुल संख्या कितनी है? तो अंडमान निकोबार में द्वीपों की कुल संख्या 220 है। आगे देखते हैं बैरन द्वीप अवस्थित है, तो यह बंगाल के खाड़ी में स्थित है और लक्षद्वीप है यह अरब सागर में स्थित है।
आगे देखते हैं, यहाँ पे आपको कुछ निर्देश दिए गए हैं। ऑनलाइन क्लास और नोट्स के लिए आप इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। हमारा यह चैनल आपको ऑनलाइन टेट, CTET और UPTET जैसे प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करवाता है। आप इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं यदि आप इच्छुक हैं। चलिए आगे देखते हैं हम। भारत के भूगोल में हम ये पढ़ रहे हैं, ये बात ध्यान रखिएगा आप। चलिए आगे देखते हैं। तो अगला प्रश्न है, प्रवाल द्वीप का समूह लक्षद्वीप, तो यह प्रवाल निर्मित है। तो यह प्रवाल एक जीव होता है जो चूने कैल्शियम कार्बोनेट की खाल में रहता है। जब ये मर जाते हैं तो ये जहाँ भी रहते हैं वहाँ ये लाखों की संख्या में रहते हैं। जब ये मरते हैं तो एक के ऊपर एक जमे होते जाते हैं और यह कई साल में, कई करोड़ों साल में ये चट्टान का रूप धारण कर लेते हैं। आगे हम देखते हैं लक्षद्वीप में द्वीपों की संख्या कितनी है, तो लक्षद्वीप में द्वीपों की संख्या कुल छत्तीस है। आगे है सोन और चंबल नदियाँ प्रवाह प्रवाहित होती हैं। तो सोन और चंबल नदी यह उत्तरी दिशा में प्रवाहित होती है। यह जहाँ से दक्षिण भारत का प्रायद्वीपीय पठार क्षेत्र प्रारंभ होता है वहाँ से ये नदियाँ निकलती हैं और उत्तर की तरफ प्रवाहित होती है। यह उत्तर की तरफ इसलिए प्रवाहित होती है कि प्रायद्वीपीय भारत के उत्तरी भाग का ढाल उत्तर की तरफ है। आगे देखते हैं, उत्तरी तथा दक्षिणी भारत के बीच प्राकृतिक विभाजक के रूप में जानी जाती है। तो विंध्यन पर्वत श्रेणी जो है वह उत्तर भारत और प्रायद्वीपीय भारत के बीच प्राकृतिक विभाजक के रूप में जाना जाता है इसे। चलिए आगे हम देखते हैं। तो अगला प्रश्न है कि दिल्ली रेंज का पूर्वी विस्तार है। दिल्ली ये रेंज नहीं, ये रेंज है, ये गलत है, ये आपका रेंज है, रेंज, दिल्ली रेंज। दिल्ली रेंज का जो जो है ये पर्वत श्रेणी, यह अरावली का पूर्वी विस्तार है। अरावली की कुल लंबाई 800 किलोमीटर है। माउंट आबू पर्यटक स्थल है जहां जैनियों का प्रसिद्ध धर्म स्थल दिलवाड़ा का जैन मंदिर अवस्थित है। तो यह किस श्रेणी पे? तो यह अरावली से है। यहाँ प्रश्न बनता है कि माउंट आबू क्या है? तो माउंट आबू अरावली पर्वत में एक जगह है जहाँ माउंट आबू के पास ही अरावली पर्वत की सबसे ऊंची शिखर गुरु शिखर है, जिसकी ऊंचाई कितनी है? 1722 मीटर है। यहीं पे जैनियों का सबसे प्रसिद्ध मंदिर दिलवाड़ा जैन मंदिर है और यह अरावली पर्वत में है। आगे देखते हैं भोपाल स्थित है, तो यह बेतवा और पार्वती नदियों के दोआब क्षेत्र में ही भोपाल स्थित है। धुआंधार प्रपात स्थित है, तो यह जबलपुर में। धुआंधार प्रपात कहाँ है? जबलपुर में है। वह पर्वतमाला जो चंदन के वनों के लिए प्रसिद्ध है, तो वह है मलयगिरी पर्वत श्रेणी जो चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध है। मालदा गैप पृथक होती है, तो मालदा गैप भारतीय प्रायद्वीपीय एवं मेघालय पठार द्वारा निर्मित होती है। मालदा गैप जो वर्तमान समय में है वह बांग्लादेश भाग है। आगे देखते हैं सतपुड़ा श्रेणी की सर्वोच्च चोटी धूपगढ़ 1350 मीटर है। सतपुड़ा पर्वत की सबसे ऊंची चोटी जो है वह धूपगढ़ है, जिसकी ऊंचाई 1350 मीटर है। अमरकंटक की ऊंचाई एक हज़ार छियासठ मीटर है। यह सर्वोच्च शिखर है, यह मैकाल राजपीपला महादेव मैकाल सतपुड़ा पर्वत जो है वह तीन भागों में है। राजपीपला सबसे पश्चिम में राजपीपला, फिर महादेव, फिर मैकाल। तो मैकाल की सर्वोच्च शिखर है वह अमरकंटक है। यहाँ से ही नर्मदा और सोन नदी निकलती है। आगे देखते हैं हम, पश्चिमी घाट की उच्चतम चोटी कालसूबाई 1646 मीटर स्थित है। यह हरिश्चंद्र पर्वत श्रेणी महाराष्ट्र में स्थित है। चलिए आगे देखते हैं, नीलगिरी का उत्तम मतलब सबसे ऊंचा शिखर है तो यह दोदा बेटा है जिसकी ऊंचाई छब्बीस सौ सैंतीस मीटर है। आगे देखते हैं हम, दक्षिणी पठार के पालघाट दर्रे द्वारा अलग होता है तो यह नीलगिरी पर्वत और प्रायद्वीपीय भारत के दक्षिण भाग पर अवस्थित है। इलायची, सॉरी एक मिनट गलत हो गया, दक्षिणी पठार, सॉरी एक मिनट, दक्षिणी पठार से पालघाट दर्रे द्वारा अलग होता है तो यह नीलगिरी पर्वत। आगे देखते हैं हम, प्रायद्वीपीय भारत के दक्षिण भाग पर अवस्थित पर्वत है तो यह इलायची पर्वत, इला पर्वत के नाम से भी इसे जाना जाता है। पूर्वी घाट की उच्चतम चोटी है तो यह विशाखापत्तनम है जिसकी ऊंचाई 1680 मीटर है। छोटा नागपुर पठार की उच्चतम चोटी वह पारसनाथ है जिसकी ऊंचाई तेरह सौ पैंसठ मीटर है। हिमालय पर्वत और नीलगिरी पर्वत के मध्य भारत की सर्वोच्च पर्वत चोटी है तो इन दोनों के मध्य गुरु शिखर 1722 मीटर सबसे ऊंची चोटी है। सतपुड़ा विंध्यन और पश्चिमी घाट उदाहरण है तो यह ब्लॉक पर्वत का उदाहरण है। ब्लॉक पर्वत वह होता है जैसे यदि बीच का भाग या तो नीचे चला जाए तो दोनों तरफ के भाग अपने आप ऊपर हो जाते हैं। यदि किसी गड्ढे में हम नीचे चले जाएं तो ऊपर का भाग हमें उठा दिखाई देता है, या बीच का भाग उठ जाए और नीचे का भाग धंस जाए तो नीचे से हम देखेंगे ऊपर तो उठा दिखाई देगा। तो ये ब्लॉक पर्वत का उदाहरण इसे कहा जाता है। आगे हम देखते हैं, सतपुड़ा एवं अजंता पहाड़ियों के बीच के क्षेत्र को जानते हैं। तो सतपुड़ा और अजंता पहाड़ियों के बीच के क्षेत्र को हम खान देश की संज्ञा के नाम से जानते हैं। विंध्याचल पर्वत समूह है तो ये विंध्याचल, भारनेर और कैमूर एवं पारसनाथ पहाड़ियों का समूह है। मुंबई नागपुर कोलकाता रेल मार्ग तथा सड़क मार्ग गुजरते हैं तो यह थालघाट दर्रे से होकर यह मार्ग गुजरता है। अब आगे देखते हैं, मुंबई थाने बेल बेलगांव चेन्नई रेल मार्ग व सड़क मार्ग गुजरता है तो यह भोरघाट, थालघाट, भोरघाट और पालघाट ये तीन दर्रे प्रमुख हैं। आगे देखते हैं हम, तिरुवनंतपुरम एवं मदुरै को जोड़ता है तो ये सेनकोट दर्रा, चार दर्रा, थारघाट, भोरघाट, पालघाट और सेनकोट दर्रा, ये चार दर्रा आप काफ़ी अच्छे से पढ़ लीजिए और ये कहाँ से कहाँ जोड़ता है काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है। बांगर का निर्माण हुआ है तो ये चीका दोमट एवं बलुई दोमट से ही बांगर का निर्माण होता है।
डेल्टा के उच्च तथा निम्न भूमियों में से कौन सी संज्ञा प्रदान की गई है? तो इसे चर एवं बिल के नाम की संज्ञा दी गई है। भारत में कार्बो एल्गोना पहाड़ियाँ पाई जाती है। तो भारत में कार्बो कार्बो एल्गोना पहाड़ी, सॉरी, एग्लोना पहाड़ी असम राज्य में पाया जाता है। कुल्लू घाटी विख्यात है। तो कुल्लू घाटी सेब फल के लिए, सेब फल के लिए विख्यात है। यह सेब फल के लिए विख्यात है। यहाँ सेब काफ़ी अच्छे पाए जाते हैं। भारतीय महाद्वीपीय मग्न तट की चौड़ाई अधिक है। तो ये पश्चिमी घाट पे तटों की चौड़ाई अधिक है। लौटते मानसून से वर्षा होती है। तो लौटते मानसून से वर्षा कोरोमंडल तट अर्थात तमिलनाडु वाले क्षेत्र में होती है। मुंबई से गोवा तक के पश्चिमी तट को कहते हैं, तो इसे हम कोंकण तट के नाम से जानते हैं। एलिफेंटा मिनिकाय तथा वालिंगटन द्वीप स्थित है, तो यह अरब सागर में स्थित द्वीप है। एशिया की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है, तो यह चिल्का झील है जो उड़ीसा में है। तो आज हम इतना ही पढ़ेंगे, अब हम अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।